जय हिंद दोस्तों। सो हिस्ट्री की एक्सपेक्टेड क्वेश्चन सीरीज़ में आपका स्वागत है। लास्ट के वीडियो में हमने मेडिवल हिस्ट्री के क्वेश्चन को कवर किया था। इस वीडियो में काफ़ी इंपॉर्टेंट मेडिवल हिस्ट्री के आगे के सवालों को कवर करेंगे। तरीका वही है, वीडियो पोस्ट करना है आपको और क्वेश्चन खुद से अटेम्प्ट करना है। इसके बाद डिटेल एक्सप्लेनेशन सुननी है। देखिए, ये जो क्वेश्चन है ये अलाउद्दीन खिलजी के बारे में आपसे पूछा जा रहा है, यानी बेसिकली खिलजी वंश से संबंधित ये सवाल है। सो दिल्ली सल्तनत की अगर बात करें तो दिल्ली सल्तनत में सबसे पहले गुलाम वंश यानी स्लेव डायनेस्टी आती है, उसके बाद आती है खिलजी डायनेस्टी, इसके बाद आती है तुगलक डायनेस्टी, फिर सैयद डायनेस्टी बहुत कम पीरियड के लिए होता है, बहुत कम टाइम के लिए। उसके बाद सबसे लास्ट में आती है लोदी डायनेस्टी, जिसके अंतिम राजा होते हैं इब्राहिम लोदी, जिसे पानीपत के युद्ध में बाबर के द्वारा हरा दिया जाता है और फाइनली मुगल वंश की नींव पड़ती है। तो इस क्रोनोलॉजी को ध्यान रखिएगा, कई बार इस क्रोनोलॉजी पे ही सवाल बन जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है, आपको बताना है कि अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा जो कंक्वेस्ट किए गए इनका सही क्रम क्या है। रणथंभौर, गुजरात, वारंगल, चित्तौड़। और ये ऑप्शंस हैं one three two four, three one four two, two one four three या फिर फोर टू थ्री वन। दोस्तों अगर अलाउद्दीन खिलजी के मिलिट्री कैंपेन्स की बात करें तो मंगोल्स के खिलाफ बहुत बार अटैक किया जाता है अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा, और मंगोल के अटैक भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं और फर्स्ट टू इनमें से सक्सेसफुल होते हैं, लेकिन जो थर्ड मंगोल इन्वेजन है ये सक्सेसफुल नहीं होता है। और इसके बाद इस तरीके से कई बार सवाल पूछ लिया जाता है कि अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पर मंगोल्स ने अटैक किया, तो ये बात बिल्कुल सही होगी। इनफैक्ट अगर आप देखें तो जो थर्ड मंगोल इन्वेडर है Khwaja came up to Delhi but they were prevented from entering into the capital city. तो असल में ये दिल्ली तक पहुंच जाते हैं मंगोल इन्वेजन, मंगोल इन्वेडर्स, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। और इसके अलावा बहुत सारे thousand of Mongols were killed, the north western frontier was fortified and Ghazi Malik was appointed as the warden of marches to protect the frontier. यानी असल में जो मंगोल्स के अटैक होते हैं इनसे बचने के लिए गाजी मलिक को अपॉइंट किया जाता है। दोस्तों और भी कई सारे मिलिट्री कंक्वेस्ट है अलाउद्दीन खिलजी के, जैसे नुसरत खान और उलूग खान को गुजरात में अटैक के लिए भेजते हैं ट्वेल्व नाइन्टी नाइन में। और इसके बाद अगर आप देखें थर्टीन जीरो वन में अलाउद्दीन खिलजी रणथंभौर के अगेंस्ट मार्च करते हैं और इसके बाद राजा रतन सिंह के साथ इनका युद्ध होता है। ये स्टोरीज आपने कई बार सुनी होंगी, हालांकि वो हंड्रेड परसेंट सही नहीं है डेफिनेटली, बट कई सारी चीज़ें हैं, हिस्टोरिकल इवेंट है, तो ध्यान रखिएगा, हिस्ट्री के पर्सपेक्टिव से एग्जाम में पूछा जाता है। इसके अलावा एक और बात ध्यान रखिएगा, पद्मावत जो किताब है ये मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा लिखी गई है, बट ये काफ़ी बाद में लिखी गई है। तो कई बार यही आपसे पूछ लिया जाता है कि जो पद्मावत पुस्तक है जो रानी पद्मिनी की स्टोरी से डील करता है, ये जो पुस्तक है मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा किसके टाइम पीरियड में लिखी गई है। तो असल में ये अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पीरियड में नहीं लिखी गई है, काफ़ी बाद में शेर शाह सूरी के टाइम पे लिखी गई है। शेर शाह सूरी जो सूर इंटरेग्नम का पार्ट है, आपने ये सुना होगा कि हुमायूं के बाद कुछ टाइम के लिए I think fifteen forty five से कुछ टाइम के लिए जो है वो शेरशाह सूरी है, आते हैं शेर सूर इंटररेग्नम के तहत, और उसी टाइम पे मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा यह पुस्तक लिखी गई है। सूर इंटररेग्नम की बात करें तो ये 1540 से 55 तक देखने को मिलता है। ये ईयर मुझे इसलिए याद है because 1539 और 1540 में लगातार दो युद्ध होते हैं हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच, इसलिए ये ईयर मुझे याद है। कन्नौज या बिलग्राम का युद्ध कहते हैं। सो, अलाउद्दीन खिलजी जब डेक्कन में अटैक करते हैं तो उस टाइम पे चार इंपॉर्टेंट डायनेस्टीज होती हैं, देवगिरी के यादवज, वारंगल के काकातियाज, होयसाला द्वार समुद्र के और पांड्याज मदुरई के। तो ये ध्यान रखिएगा कि होयसाला की कैपिटल जो है वो द्वार समुद्र थी, कर्नाटक के अंदर है ये, और क्योंकि कई बार पूछ लिया जाता है, सिविल सर्विस में भी क्वेश्चन पूछा गया है। और रूलर का नाम ध्यान रखिएगा, देवगिरी के रूलर का नाम रामचंद्र देव है। सो सबसे पहले मलिक काफूर को ये अलाउद्दीन खिलजी भेजते हैं देवगिरी के रूलर के पास अटैक करने के लिए। इसके बाद 1309 में मलिक काफूर जो है वो वारंगल के खिलाफ अपने कैंपेन को लॉन्च करता है। तो अगर यहाँ पे आपको इतना भी आइडिया है कि वारंगल सबसे साउथ में है, ये जो चार नाम है इनमें से, तो ये तो सबसे पहले होगा नहीं, इसलिए बी को एलिमिनेट करेंगे। और बाकी अगर ऑप्शन में आप देखें तो गुजरात पहले अभी हमने देखा, फिर रणथंभौर का नंबर आया था, इस वजह से ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट होगा, क्योंकि टू के बाद वन जो है वो एक ही ऑप्शन में देखने को मिलता है। फिर चित्तौड़ है, फिर वारंगल, तो सही जवाब यहाँ पे ऑप्शन सी है टू वन फोर थ्री। दोस्तों अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। In the context of medieval history, who used to write Persian verses and poems in the pen name of Gulrukhi? देखिए आजकल के जो आज जो ज़्यादा सवाल है आज के इस वीडियो में वो वन लाइनर मैंने फ्रेम किए हैं, बट ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कुछ क्वेश्चन तो इनफैक्ट सिविल सर्विसेज में डायरेक्टली पूछे भी गए हैं। तो देखिए ये जो पर्शियन वर्सेज हैं और जो पोयम है ये गुलरुखी के उपनाम से किनके द्वारा लिखा जाता था? ऑप्शन है सिकंदर लोदी, इब्राहिम लोदी, बहलोल लोदी या मोहम्मद बिन लोदी। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए है, सिकंदर लोदी। देखिए Sikandar Lodi one of the mightiest ruler थे लोदी डायनेस्टी के, और इनके द्वारा काफ़ी इनका इंटरेस्ट था पोयम वगैरह लिखने में, और ये जब पोयम और पर्शियन वर्सेस को लिखते थे तो लास्ट में पेन नेम यूज करते थे गुलरुखी का, तो इसलिए सही आंसर ऑप्शन ए है। और अगर इसके अलावा बात करें लोदी डायनेस्टी की, तो लोदी जो है वो असल में अफगान थे और 1451 से 1526 तक देखने को मिलेगा इनका टाइम पीरियड। 1526 क्योंकि आपको पता है पानीपत का पहला युद्ध हुआ है 1526 में, और जो अंतिम राजा होते हैं लोदी वंश के, इब्राहिम लोदी, उनके, उनको हरा दिया जाता है बाबर के द्वारा, और इस तरीके से लोदी वंश का पतन हो जाता है। तो ध्यान रखिएगा लोदीज असल में अफगान थे, और ये टाइम पीरियड भी ध्यान रखिएगा। और फाउंडर का नाम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
और काफ़ी कंफ्यूजिंग भी है, तो ध्यान रखिएगा कि लोदी वंश के जो फाउंडर हैं वो बहलोल लोदी हैं। दोस्तों जिस टाइम पे एस आर के के द्वारा के बी सी होस्ट किया जाता था उस टाइम पे ये सवाल काफ़ी ऊंची अमाउंट में पूछा गया था। मैं देख रहा था यूट्यूब के अंदर ही रैंडमली, तो ये सवाल पूछा गया। एक्चुअली जो क्वेश्चन था वो ये नहीं था, क्वेश्चन ये था कि लोदी जो है, लोदी वंश, इसकी स्थापना किनके द्वारा की गई थी, और वो काफ़ी हिलेरियस कंटेस्टेंट थे, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हुए और एट the end उन्होंने गलत आंसर टिक किया था। तो ध्यान रखिएगा कि लोदी वंश की स्थापना बहलोल लोदी के द्वारा की गई है। वैसे बहुत बार कॉम्पिटेटिव एग्जाम में ही पूछा गया है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who had set up a separate department Amir Kohi and provided taqavi loans to peasants. यानी एक सेपरेट डिपार्टमेंट स्थापित किया गया था अमीर कोही के नाम से, किनके द्वारा, और इस सिस्टम के तहत तकवी लोन्स दिया जाता था पीजेंट्स को। सो असल में ये जो लोन है ये, अ, सीड्स खरीदने के लिए और बाकी, अ, किस तरीके से फसलों को और बेटर किया जाए, इन कामों के लिए दिया जाता था। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन, ऑप्शन बी मोहम्मद बिन तुगलक। असल में मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा कई सारे काम किए गए हैं, हालांकि इन्हें far ahead of his time कहा जाता है और बहुत सारी इनके द्वारा मिस्टेक्स हुई हैं, हिस्टोरिकल मिस्टेक्स, और ख़ास करके जब ये डिसीजन लेते थे तो इनके डिसीजन बहुत ज़्यादा समय के अनुरूप नहीं थे। इस वजह से बदायूनी के द्वारा, जो कि काफ़ी फेमस हिस्टोरियन थे, इनके द्वारा कहा गया था the sultan was freed from people and people from sultan. जब, अ, मोहम्मद बिन तुगलक की डेथ होती है तो उस टाइम पे बदायूनी कहते हैं कि राजा से प्रजा को और प्रजा, अ, प्रजा को राजा से मुक्ति मिल गई। असल में ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि जो डिसीजन होते हैं राजा के वो, अ, समय के अनुरूप बिल्कुल नहीं होते हैं। वैसे इस कमेंट को ध्यान रखिएगा कि इनके द्वारा कहा गया, कहा गया है बदायूनी के द्वारा, क्योंकि बहुत बार एग्जाम्स में पूछा गया है। वैसे अगर मोहम्मद बिन तुगलक के पर्सनल लाइफ की बात करें तो ये रिलीजियस मैटर में काफ़ी टॉलरेंट थे और कई सारी इनके द्वारा अच्छी पॉलिसीज भी ऑब्वियसली लाई गई हैं। जैसे एग्रीकल्चर रिफॉर्म बहुत सारे किए गए हैं जिनमें से पीजेंट्स को तकवी लोन दिया जाता था ताकि वो अच्छे से कल्टीवेशन कर सकें। इसके अलावा और भी कई सारे काम किए गए हैं। और जैसे अगर एक, हालांकि इनके फेल्योर की बात करें तो टोकन करेंसी का नाम आपने सुना होगा कि इनके द्वारा टोकन करेंसी चलाया जाता है, लेकिन बाद में प्रॉब्लम ये होती है कि मतलब कई सारे कॉपर के ढेर जमा हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा कॉइन की फॉर्जरी होती है, बहुत आसानी से कॉइन को डुप्लीकेट किया जा सकता है। तो असल में टोकन करेंसी भी इन्हीं के द्वारा स्टार्ट की गई थी। और इसके अलावा दोआब वाले रीजन में टैक्सेशन लगाया गया था क्योंकि सुल्तान को लगता था वहाँ से, क्योंकि फाइनेंशियल स्ट्रेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी, तो उस टाइम पे, अ, मोहम्मद बिन तुगलक को लगता था कि यहाँ से काफ़ी सारा रेवेन्यू निकाला जा सकता है, बट असल में वो फायर बैक कर जाता है और काफ़ी प्रॉब्लम आती है वहाँ की जनता को। इसके अलावा एग्रीकल्चर रिफॉर्म के बारे में मैंने बता ही दिया, अमीर कोही की स्थापना की जाती है। नाम ध्यान रखिएगा इस डिपार्टमेंट का, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसके अलावा एक और जो काम किया जाता है वो ये कि कैपिटल जो है उसे ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। इस वजह से काफ़ी सारी जो जनता है वो बिल्कुल परेशान हो जाती है, कई सारी, अ, डेथ भी हो जाती है because capital इतनी ज़्यादा दूर में, देवगिरी में वो कैपिटल शिफ्ट करना चाहते थे।
तो दिल्ली टू देवगिरी, और असल में दे, देवगिरी का नाम भी बदल दिया गया था, बदल के नाम दौलताबाद कर दिया गया था, ये भी ध्यान रखिएगा। तो कैपिटल शिफ्ट के दौरान भी बहुत सारी समस्याएँ आती हैं। तो ये सब कुछ इंपॉर्टेंट काम थे मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पे, ध्यान रखिएगा। हालांकि अगर फिरोज़ तुगलक की बात करें तो ये मोहम्मद बिन तुगलक के बाद गद्दी में आते हैं। इनके द्वारा सबसे खास बात तो यही होती है कि आ, इनके द्वारा भी कई सारे डिपार्टमेंट स्टार्ट किए जाते हैं, जिनमें जो एक डिपार्टमेंट होती है वो दीवाने खैरात की होती है। सो असल में ये जो डिपार्टमेंट है ये ऑर्फन और विडोज़ के काम के लिए न्यू डिपार्टमेंट सेटअप किया जाता है। कई सारे हॉस्पिटल, मैरिज ब्यूरोज भी स्टार्ट किए जाते हैं फिरोज़ तुगलक के द्वारा। बलबन और कुतुबुद्दीन ऐबक पर हमने लास्ट वीडियोज़ में डिस्कशन किया है। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। कुछ पेयर्स दिए गए और आपको बताना है कौन कौन से यहाँ पे इनकरेक्टली मैच है। ध्यान रखना है आपको, क्वेश्चन में करेक्टली पूछा जाता है या इनकरेक्टली। वकील दर हेड ऑफ मिलिट्री डिपार्टमेंट, अमीर बहर कंट्रोलर ऑफ बोट, दीवाने अर्ज स्लेव डिपार्टमेंट, दीवाने इश्तियाक चैरिटी डिपार्टमेंट। दोस्तों यहाँ पे इनकरेक्टली पूछा जा रहा है, इसलिए ऑप्शन बी यहाँ पे सही होगा। वन और थ्री जो है वो गलत है, बाकी टू और फोर सही है। तो अमीर बहर कंट्रोलर ऑफ बोट होते थे, बोट को जो कंट्रोल करते थे उन्हें अमीर बहर कहा जाता था, तो टू बिल्कुल सही है। चैरिटी डिपार्टमेंट दीवाने इश्तियाक, ये भी बात बिल्कुल सही है। लेकिन अगर आप देखें वकील दर और दीवाने अर्ज को, तो ये दोनों मैंने इंटरचेंज कर दिया है। असल में दीवाने अर्ज जो है ये मिलिट्री डिपार्टमेंट से संबंध रखता है और स्लेव डिपार्टमेंट के लिए वकील दर नाम का इंस्टीट्यूशन था। सो इस वजह से ये दोनों चूंकि इंटरचेंज है और हमें गलत ही पूछा गया, तो वन और थ्री गलत है और टू और फोर बिल्कुल सही है। तो इन्हें आप सही मैच कर लीजिएगा इंटरचेंज करके, और करेक्ट आंसर हमारा यहाँ पे ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सिविल सर्विसेज में दो दो बार पूछा गया है। हालांकि डायरेक्टली ये नहीं पूछा गया था कि तैमूर ने जब दिल्ली पर आक्रमण किया तेरह सौ अंठानवे में, उस टाइम पे दिल्ली का सुल्तान कौन था, बल्कि सवाल घुमा फिरा करके पूछा गया है। दोस्तों जब तैमूर अटैक करता है दिल्ली पर थर्टीन नाइन्टी एट में, उस टाइम पे कोई फॉर्मिडेबल किंग नहीं होता है, कोई मजबूत राजा नहीं होता है, इस वजह से कोई मतलब विरोध नहीं हो पाता है और काफ़ी बुरे तरीके से लूटा जाता है दिल्ली को। और उस टाइम पे काफ़ी वीक रूलर थे और नाम है नासिरुद्दीन महमूद। ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, नासिरुद्दीन महमूद, और ये तुगलक वंश के ही अंतिम राजा होते हैं। दोस्तों ये जितना भी कुछ मैंने इस वीडियो में कवर किया है और लास्ट के वीडियोस में कवर किया है, ये सब कुछ आप पढ़ सकते हैं। अगर आप जल्दी ख़त्म करना चाहते हैं तो तमिलनाडु बोर्ड वाली बुक पढ़ लीजिए, काफ़ी अच्छी हैं, काफ़ी कंसाइज हैं। और यहाँ पे अगर आप देखें तो देखिए ये इनका अलग सेक्शन है, एडमिनिस्ट्रेशन किस तरीके से था दिल्ली सल्तनत के टाइम पे, ये पूरा एडमिनिस्ट्रेशन बता दिया गया है। इसके बाद यहाँ पे आप देखें तो सेंट्रल गवर्नमेंट किस तरीके से था, कौन से डिपार्टमेंट का क्या काम था। जैसे मिलिट्री डिपार्टमेंट दीवाने आरिज के अंदर था, जिसे आरिज मुमालिक के द्वारा हेड किया जाता था। इस तरीके से सुल्तान हिमसेल्फ कमांडर इन चीफ होते थे आर्मी के। तो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको एक साथ देखने को मिल जाएंगे।
दीवान रसालत देखिए रिलीजियस अफेयर से डील करता था। काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंटर हैं ये, कई बार सिविल सर्विस में क्वेश्चन पूछे गए हैं। आप ज़रूर इन चीज़ों को नोट कर लीजिए। एटलीस्ट डिपार्टमेंट का नाम आपको ज़रूर ध्यान होना चाहिए कि दीवान रसालत रिलीजियस अफेयर से और इसी तरीके से सभी डिपार्टमेंट का। जैसे अगर मिलिट्री डिपार्टमेंट का पूछा जाए तो दीवान आरिज होगा। इसके बाद अगर पूछा जाए यहाँ पे दीवान विजारत के बारे में तो ये फाइनेंस डिपार्टमेंट था जो कि वजीर के द्वारा हेड किया जाता था, ये ध्यान रखिएगा। इसी तरीके से एक दीवान इंसा नाम का डिपार्टमेंट होता था जो कि डिपार्टमेंट ऑफ कॉरस्पॉन्डेंस होता था, ये भी कई बार एग्जाम्स के अंदर पूछा गया है। लोकल एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें तो दिल्ली सल्तनत के टाइम पे जो प्रोविंसेज होते थे, जो प्रांत होते थे, इन्हें इक्ताज कहा जाता था। और इक्तादार का नाम आपने सुना भी होगा, हमने कवर भी किया है वैसे इक्तादार के विषय में। और ध्यान रखिएगा ये आप कि प्रोविंसेज को दिल्ली सल्तनत के टाइम पे इक्ता कहा जाता था। और जो गवर्नर होते थे प्रोविंस के, ये तो बहुत बार एग्जाम्स के अंदर पूछा गया है। तो इक्ताज के जो गवर्नर होते थे इन्हें मुक्ति या फिर वाली कहा जाता था। ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम के अंदर पूछा गया है। इसके बाद अगर प्रोविंस, क्योंकि प्रोविंस एक बड़ी यूनिट थी तो इसे छोटे-छोटे सिक्स में डिवाइड कर दिया जाता था, जिसे परगना कहते थे, परगना। और चूंकि इन्हें सिक्स बी कहा जाता था इसलिए ये सिकदार होते थे इनके हेड कंट्रोलर। तो ध्यान रखिएगा, सबसे बड़ी यूनिट की अगर बात करें तो प्रोविंस यानी प्रांत होता था जिसे इक्ता कहते थे। और इसके बाद छोटी यूनिट जो होती थी वो परगना कहलाती थी। क्या परगना से भी ज़्यादा छोटी यूनिट होती थी? तो असल में परगना से भी ज़्यादा छोटी यूनिट होती थी। एक परगना के अंदर कई सारे गाँव होते थे, कई सारे विलेजेस होते थे, और उन विलेजेस के हेड कौन होते थे? आमिल। I know ये थोड़ा कंफ्यूजिंग है, बट जब आप एक बार इसे अच्छे से समझ लेंगे तो फिर चीज़ें काफ़ी आसान हो जाएगी। देखिए विलेज जो है वो बिल्कुल बेसिक एडमिनिस्ट्रेशन होता था और विलेज के जो हेड होते थे ये आमिल कहलाते थे। तो कई सारे विलेजेस को मिल करके एक परगना बनता था, परगना। परगना के हेड कौन होते थे? सिकदार होते थे। फिर अगेन कई सारे परगना को मिल करके क्या बना होता, क्या बना होता था? तो कई सारे परगना को मिल करके बना होता था एक प्रोविंस, जिसे कहते थे इक्ता, जो हेड किया जाता था मुक्ति या फिर वालिस के द्वारा। दोस्तों इसके बाद कई तरीके के लैंड भी होते थे, जैसे इक्ता लैंड होता था जो कि इक्ताज के अंडर में होता था। इसके बाद खालिसा लैंड होता था। वैसे ये जो इक्ता लैंड होते थे ये मैंने आपको बताया था जागीरदार वाले टाइम पे, जब जागीरदार और ज़मींदार के बीच हमने डिफरेंस देखा था कि ये जो इक्ता लैंड होते हैं ये असल में सर्विस के बदले में दिया जाता था। जो, जो दरबार में काम करते थे उन्हें इक्ता लैंड दिया जाता था उनकी सर्विस के बदले। इस तरीके से खालिसा लैंड होता था, वैसे लैंड जो कि डायरेक्टली कंट्रोल थे सुल्तान के अंदर थे, और यहाँ से जो रेवेन्यू निकल करके आता था ये डायरेक्टली जाता था रॉयल हाउस होल्ड में सुल्तान के पास, ये इसकी कोई शेयरिंग नहीं होती थी। इसी तरीके से इनाम लैंड भी होते थे। तो असल में जो इनाम लैंड होते थे ये रिलीजियस लीडर को दान में दिया जाता था रिलीजियस पर्पसेस से।
और इसके बाद मैंने आपको ये भी बताया है कि कुछ सुल्तान जैसे मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज़ तुगलक, इनके द्वारा एग्रीकल्चर प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए कई सारे काम किए जाते हैं, जैसे तकवी लोन दिया जाता है। इनफैक्ट मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा दीवाने कोही की स्थापना की जाती है, जो कि एक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट होता है, एग्रीकल्चर फील्ड से डील करता है। लोन वगैरह देना, बेटर क्वालिटी की सीड प्रोवाइड करना, ये चीज़ें इस डिपार्टमेंट का मेन काम होता है। दोस्तों अगर आपने बिल्कुल लेक्चर ध्यान से सुना है तो इस सवाल का आंसर करिए, बिना वीडियो में पीछे जाइए, इस इस सवाल का आंसर करिए। Who commented on the demise of Muhammad bin Tughlaq that the Sultan was freed from his people and the people from Sultan, यानी किनके द्वारा यह कहा गया मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु पर कि सुल्तान को पीपल से और पीपल को सुल्तान से मुक्ति मिल गई। ऑप्शन है बरनी, अमीर खुसरो, इबन बतूता और बदायूनी। एंड I think ये सिविल सर्विसेज का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में करिए। धन्यवाद, मिलते हैं जल्द ही और नेक्स्ट वीडियो में हम मॉडर्न हिस्ट्री पर बात करेंगे और इनफैक्ट मेडिवल के भी कुछ क्वेश्चन को करेंगे और इसी तरीके से पॉलिटी, ज्योग्राफी, प्रयास करूँगा मैं जल्द ही सारे सब्जेक्ट्स को इसी तरीके से सेक्शन वाइज कवर करने का। और देखिए अगर आप नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you.